क्या चाइना में तख्ता पलट हो चुका है? इस तरह की न्यूज़ आपको बहुत सारे आर्टिकल में मिल जाएँगी, चाहे वो नेशनल हो या इंटरनेशनल। तो इसकी शुरुआत होती है चौदह सितंबर को, जब Xi Jinping कोविड नाइन्टीन के, के बाद पहली बार अपने देश से बाहर समरकंद में एससीओ की मीटिंग अटेंड करने गए। लेकिन एससीओ की मीटिंग में ऑफिशियली खत्म होने से पहले ही Xi Jinping बीजिंग के लिए लौट गए, जो कि एक अजीब बात है क्योंकि चाइना एससीओ का फाउंडिंग मेंबर है। उसके बाद बताया जा रहा है कि जैसे ही Xi Jinping का प्लेन बीजिंग एयरपोर्ट पर लैंड हुआ, वैसे ही उनको house arrest कर लिया गया। लेकिन क्या इस बात में कितनी सच्चाई है, इस पर भी कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, ये बात तो सच है कि उसके बाद बीजिंग की तरफ आने वाली डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइट को लगभग कैंसिल कर दिया गया और कई सारे ट्रेन को भी कैंसिल कर दिया गया और लगभग 80 किलोमीटर लंबा मिलिट्री काफिला बीजिंग की तरफ बढ़ता देखा गया। इन सब चीज़ों को देखकर कहा जा सकता है कुछ तो गड़बड़ है, पर क्या ये तख्ता पलट है, इस पर भी कुछ कहा नहीं सकता क्योंकि इस मुद्दे पर चाइना गवर्नमेंट और चाइना मीडिया चुप है।